पेलकम टू आई टी आई मेकैनकल गुरू फ्रेंड्स आज हम बात करने बाले रीमर के बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉस्चिन्स के बारे में जो पिछली परिक्षाओं में बार बार पूछे गए हैं तो चलिए शुरू करते हैं फर्ष्ट कॉस्चिन है काउंटर सेंकिंग मे जाती है तो हल के सिरे को उपर से तच्छा कीerd गाता है नट या बासर एक की सता के साथ सही बीट सके इसके लिए खालिस्तान क्रिया की जाती आपसंड agua intra counter boring और spot facing तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा spot facing इसके लिए हम spot facing करते हैं next question है counter sink ribet head को बठाने के लिए खालिस्तान degree पर hole की counter sinking की जाती है option है 75 degree 80 degree 60 degree और 45 degree तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा हमारा 75 degree counter sink जो ribet head को बठाने के लिए 75 degree पर hole की counter sinking की जाती है next question है सुराख के बर्रे दूर करने के लिए खालिस्तान degree पर counter sinking की जाती है option है 60 degree 120 degree 90 degree और 45 degree तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो दूर किया जाता है तो 90 degree पर counter sinking की जाती है next question है टेप द्वारा चूडी काटने से पहले सुराख की चेंपरिंग खालिस्तान degree पर की जाती है option है 75 degree 90 degree 80 degree और 120 degree तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा 120 degree next question है spot facing की क्रिया खालिस्तान द्वारा की जाती है option है fly cutter drill counter sink drill और spot tool तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा fly cutter fly cutter की द्वारा spot facing की क्रिया को हम करते है next question है रीमर एक cutting tool है option है single point cutting tool multiple putting and control और अपरूप्त मैं से कोई नहीं तो इसका जो right answer हो जाएगा बो हो जाएगा multiple point cutting tool रीमर जो होता है बहें multiple point cutting tool होता है जैसा है यह सही हो जाएगा नेश्ट क्वेस्चन है रीमर खालिस्तान धातु का बना होता है ओप्षान है माइल्ड स्टील, हाई स्पीड स्टील, हाई कारवन स्टील और अर्थात हाई स्पीड स्टील और हाई कारवन स्टील तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अर्थात हाई स्पी की लिए करते हैं अप्षान है रफ कटिंग इसमूथ फिनिशन दोनों और उप्रोक्त कोई नहीं तो इसका राइट अंसर वह जाएगा वह हो जाएगा हमारा स्मूथ क्योंकि लेफ्ट हैंड फ्लूट रीमर होते हैं उनका प्रियों हम स्मूथ फिनिसंग के लिए करते हैं नेस्ट क्वेस्टन है राइट हैंड फ्लूट रीमर का प्रियों खलिस्तान के लिए करते हैं और सुराख करने के लिए स्मूथ फिनिसंग के लिए रफ कटिंग के रफ का रहा आ जाएगा तो राइट हैंड उसके लिए रफ का लिए और लेफ्ट हैंड के लिए स्मूथ के लिए नेश्ट कोश्चन है जन रीमर का व्यास खालिस्तान एम एम से अधिक होता है उनमें हेलिकल फ्लूट्स काटे जा सकते हैं उप्शन है छे दस बारह और उननी तो इसका जो राइट आनसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्लेूट्स हम काट सकते हैं आप कोश्चन है टेपर अपन रीमर का प्रियुक्ते लिए करते हैं और needles बनाने के लिए मुल को बढ़ा करने के लिए drill hole का सुद्ध साइज में finish करने के लिए और उपरोक्त सवी तो इसका जो right answer हो जाएगा drill hole का सुद्ध साइज में finish करने के लिए nox किया जाता है इस ट्क्वेस्टिन है रीमर की वड़ी में Flutes होते हैं मार्म की बॉर्डी में जो फिलूट्स होते हैं विसम संख्या में होते हैं जैसे बिसम संख्या कौंसी तीन पाइस, साथ इस प्रकार से चेलुनिख में फिलुट्स कटे होते हैं लुट्फ में का दूसरा नाम है उप्ज़न चिक warm ज्याइए बेसा राम चेलूड को सबी रीमर होल के लिए ड्रिल साइज घालिस्तान मिलीमीटर रखा जाता है अपसान है 19,195,1965 और 19.9 तो यह आपको बताना है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 19.65 इसका एक सूत्र भी होता है वो हम आपको पहले बता चुके हैं नेस्ट क्वेस्टन है 12 मिलीमीटर ब्यास के रीमर होल के लिए ड्रिल साइज घालिस्तान मिलीमीटर रखा जाता है ऑपसान है 11.75,11.2,11.4 और 11.65 तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 11.75 नेस्ट क्वेस्टन है बोरिंग और रीमिंग में समानता है ऑप तुल एक समान परियोग किए जाते हूं कि दौनों की लेंट के बात की जाती है और कोई नहीं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोनों कुम्दुआ बात की जाते हैं कौन का सब्सक्रिएं से पहले वारिमेंग on कि जब हम रीमिंग करते हैं तो हुल का जो साइज होता वो बहुती परिशुद्ध हो जाता है और बोरिंग की जो क्रिया होती है उसमें हम हुल का साइज बढ़ाते हैं नेस्ट क्वेश्चन है एंडरीमर के पिक्षा मसीन रीमर की टेपर लीड खालिस्तान होती है अधिक कम बराबर और उब्रुक्त सभी तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बहुत हो जाएगा कम एंडरीमर के पिक्षा जो मसीन रीमर की टेपर लीड होती है वाल कम होती है लास्ट क्वेस्टन है पाइलेट रीमर का प्रियोग खालिस्तान पार्टों की रीमिंग में किया जाता है ओप्सन है ऑटो मोबाइल कास्टिंग छोटे पार्टों की रीमिंग में और उपरुक्त में से कोई नहीं तो इसका जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा automobil वाटों की रीमिंग के लिए किया जाता है पाइलेट रीमर का प्रियोग drill size का जो सुत्र होता है वो होता है रीमर size माइनस कुष्टक में under size प्लस oversize तो इसकी एक तालिका होती है गो हम आपको बता देंगे तो उसमें होता है क्या है जो रीमिंग की जाने बाल होल का व्यास होता है यदि वह 5 mm से कम है तो under size उसका होता है 0.1 से 0.2 mm और जो 5 से 20 mm तक का होल होता है उसमें 0.2 से 0.3 mm तक रखा जाता है 21 से 50 mm तक यदि होल का व्यास होता है तो 0.3 से 0.5 mm तक under size रखा जाता है और जब 50 mm से उपर का होल का व्यास होता है तो 0.5 से 1 mm तक का उसमें under size रखा जाता है और oversize हमेशा 0.05 रखा जाता है एम एम मैं तो फ्रेंट्स यहां पर हमारी वीडियो कंप्लीट होती है यदि आपको कोई डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आपका पूरा जो है डाउट क्लियर करेंगे और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजी अपने चैनल पना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भून है थ्रेंक्स पर वाचिंग जैहन बंदमात्रम